Hello everyone, welcome to Chartered Education. आज से CA Intermediate May 23 attempt का पेपर नंबर 4 टैक्सेशन का टैक्सेशन का पेपर आपको बताइए कि one of the trickiest paper रहता है compare to other papers in group 1। Taxation में आपके टू पार्ट रहते हैं, पार्ट ए रहता है आपका डायरेक्ट टैक्स का, पार्ट बी रहता है आपका इनडायरेक्ट टैक्स का। दोनों ही पार्ट में फर्स्ट क्वेश्चन आपके जो मैंडेटरी क्वेश्चन रहते हैं और दोनों ही पार्ट के फर्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन भी रहते हैं। अगर डायरेक्ट टैक्स की बात करें तो उसमें तो आपको पूरा टोटल इनकम का क्वेश्चन देखने को मिल जाता है फुल फ्लेज, जिसमें टू टू थ्री हेड्स का तो यूज़ किया होता ही होता है, वरना ज़्यादातर जो है पीजीपीपी के प्रोविजन का यूज़ करते हुए जो है क्वेश्चन देखने को मिलता है। वहीं पार्ट बी में इनडायरेक्ट टैक्स में आपको जो है बेसिक जो आपका कंप्यूटेशन रहता है जीएसटी का, क्योंकि जीएसटी में सिर्फ वही एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहता है, लेकिन उसमें सभी चैप्टर का यूज़ किया जाता है जिससे पेपर और ज़्यादा ट्रिकी बन सके। और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि आपने कितने मार्क्स का अटैम्प्ट किया, क्योंकि स्टूडेंट होता है कि इसमें डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स के जो प्रैक्टिकल पोर्शन में तो ज़्यादा समय उनका लग जाता है, इसके चलते वो जो एमसीक्यू भी अटैम्प्ट नहीं कर पाता है अगर उन्होंने एमसीक्यू से स्टार्टिंग नहीं की होती है। एमसीक्यू भी आपको पता है कि इसके फुली जो है कॉन्सेप्चुअल बेस्ड रहते हैं, इसमें जो आपको केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं, टू टू क्वेश्चन तो रहते ही रहते हैं, सॉल्व करने में आपको फर्स्ट क्वेश्चन जैसे ही टाइम लग जाता है। सो आपने कितने एमसीक्यू के क्वेश्चंस अटैम्प्ट करे, आप ओवरऑल में कितने मार्क्स आपने अटैम्प्ट करा जरूर कमेंट करके बताएगा। और आपको ओवरऑल पेपर कैसा लगा, आपने अगर पास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट किया है तो कमेंट करके जरूर बताएगा। बाकी अगर स्टूडेंट के रिव्यूज़ की बात करें तो इतने परसेंट स्टूडेंट को जो पेपर ईजी, एवरेज और टफ लगा। आप भी इस पोल का हिस्सा बन सकते हैं Chartered Education के Telegram चैनल को ज्वाइन करके। मोर देन 3000 स्टूडेंट जो है चैनल में ज्वाइंट है, तो आप भी ज्वाइन कीजिएगा और अपना वोट कीजिएगा इस पोल में। बाकी जब भी इसके सजेस्टेड आंसर रिलीज़ होंगे तो आपको जो है Telegram चैनल में अपलोडेड देखने को मिल जाएंगे। तो फाइनली जो है सी इंटरमीडिएट ग्रुप 1 की जो पेपर एंड हो चुकी है। अब जो भी स्टूडेंट ग्रुप 2 के एग्जामिनेशन दे रहे हैं या तो बोथ ग्रुप के एग्जामिनेशन देने जा रहे तो बेस्ट इस उनके ग्रुप 2 के एग्जामिनेशन के लिए। ग्रुप 2 का पेपर नंबर 1 और बेसिकली पेपर नंबर 5 आपका रहने वाला है एडवांस अकाउंटिंग का। एडवांस अकाउंटिंग सेम आपका अकाउंटिंग की तरह ही रहता है, फुली प्रैक्टिकल बेस्ड रहता है, टाइम मैनेजमेंट आपको करके चलना पड़ता है। थोड़ी सी इसमें जो मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन रहता है स्लाइटली डिफरेंट रहता है क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली। जैसे कि पेपर नंबर 1 में तो आपको टेन टेन मार्क्स के देखने को मिल जाते हैं ईच क्वेश्चन में, इसमें 15 5 करके भी आपको देखने को मिल जाते हैं, 10 5 5 करके भी आपको जो है ईच क्वेश्चन में सब पार्ट्स देखने को मिल जाते हैं। सो बेस्ट चीज़ आपके एडवांस अकाउंट्स के पेपर के लिए। बाकी अगर आप चैनल में नहीं तो चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल नोटिफिकेशन बेल ओपन करना ना भूलिएगा, क्योंकि यूट्यूब में एकमात्र चैनल है जिसमें आपको जो है CA course related genuine updates देखने को मिल जाते हैं। Thank you so much for watching the video.